हे गाईज ताजा खबरों के लिए लाल बिटन दबा के सब्सक्राइब करें और तुरिंग खबर पाने के लिए घंटी के बटन को दबाएं गई journals डलगाव में कई सडकों पर divider बनाया जा रहा है हाली में शिर्सोली के रास्ते पर भी काम शुरू किया गया जलगाव के कई रास्तों पर जो divider बनाये गये हैं वो देखकर ऐसे लगता है जैसे किसी नव सिख्ये ने एक काम किया गया हो ना कोई finishing है ना कोई समानता कहीं उपर है कहीं नीचे टेड़ी मेरी जैसी भी हो बस बनानी है इसलिए बनाया जा रहा है ये divider देखकर ऐसा लोगों का कहना रहा है लोग ये जानना चाहते हैं कि क्या divider बनाने के लिए कोई नियम कानून कोई category या कोई मापदंड है या नहीं अगर है तो क्या यहां बन रहे divider उन मानदंडों के अनुरूप है अगर नहीं तो क्या इसके पैसे ठेकेदार को दिये जाएंगे जलगाओं के लोग ये भी कह रहे हैं कि कहीं divider बनता है तो पहले अतिकरमन हटाना चाहिए लेकिन यहां तो उल्टा हो रहा है पहले divider बन रहा है अतिकरमन का तो कुछ पता ही नहीं मानों ऐसा लग रहा है जैसे कि divider का काम खत्म कर कोई अर्थ करन हो रहा है जिसमें बहुतों का फाइदा हो लेकिन ध्यान रहे यहां जनता का नुकसान हो रहा है और मनपा महापौर आयोक्त उपायोक्त सभी को इस ओर ध्यान देना ही चाहिए जलगाओ से जक्की एहमत के साथ आनंद शर्मा की रिपोर्ट इंडिया आप तक नियूस के लिए क्या बोलती पब्लिक पब्लिक कुछ नहीं बोलती है सब एप्स जिम जॉइंग कर रहे है क्यों बारा हजार नोसों में फुरे साल की मेंबर्शिप मिल रही है ना येस आप्स जिम में बारा हजार नोसों में येरली मेंबर्शिप पाए आप्स फिटनेस एंड विलनेस खांदेश सेंटरल मॉल जलगाओ हे गाइज ताजा खबरों के लिए लाल बिटन दबा कर सब्सक्राइब करें और तुरिंग खबर पाने के लिए घंटी के बिटन को दबाएं